प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के 71 जनन दिन पर उन्हें देश विदेश से बधाया दी जा रही हैं, बिहार में मंत्री और विकाश सील इंसान पार्टी के मुखिया मुखेश सहनी भी अपने तरीके से प्रधानमंत्री मोदी को बधाया दे रहे हैं, आज गंगा नदी में 71,000 अंगुलिकाओं को यानि की जो छोटी मचलिया होती है उन्हें गंगा में प्रवाहित किया जा रहा है उन्हें गंगा में डाला जा रहा है और ये अपने तरीके से बधाई देने का तरीका है मुकेश सहनी का तस्वीरे पटना के कलेक्टरेट घाड की है जहां मुकेश सहनी अपने कारिकरताओं के साथ विभाग की ओर से ये कारिकरम कर रहे हैं जहां प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को बधाई संदेश दे रहे हैं उनके 71 जनम दिन पर 71,000 अंगुलिकाओं को प्रवाहिद करके सहनी जी ये जो तरीका आपने अपनाया अब प्रधान मंत्री को बधाई दे रहे हैं जह मानियम देश के परधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी का आज जनमीन दिन है एक खत्मा साल है और उसी जगह पे हमने उनके लंबे उम्र के लिए सुब कामना है और इस वर से कामना करते हैं कि उनके आयू लंबा हो और इसके लिए हमने रहू मचली 71,000 पीस गंगाजी में हैं परवा किये हैं कि इससे परियावरन में सुद्धिता रहेगा और भविस में मच्पारा के लिए भी भेटर होगा दूसरी बात है कि जब हम तलाब में मचली पालते हैं उसका आयू जादा एक साल नेर साल होता है जब हम गंगाजी में डाले हैं तो उनका आयू कई वरस लेकिन टाइम नहीं मिल पाएगा मुझे लगता है तो यहीं पर गंगा जी में कर दिया गया है बाकी बात तो वही है सारा चीजे है यह सारे चीजे तो सरकार का योजना है सरकार तो काम करेंगे आने वाले समय में एक दो हफ्ता में 45 लग मचली हम गंगाजी में डालने वाले हैं एक दो हफ्ते में डेट आने वाला है रेंचिंग करने वाले तो और इसी तरीके से जब समाज के लिए और खास करके ये तो परधार मंतिय जी के जनल दिन के अपसर पर हमने ये कार्च करम रखा है तो मुकेश सहनी जो कि आप तत्वीरों में देखे कि मुकेश सहनी जो कि बिहार सरकार में मंत्री भी है और विकाश सील इंसान पार्टी के मुख्या है उन्होंने आज प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के 71 जन्म दिन के मौके पर 71,000 अंगुलिकाओं को जल प्रवाहित किया और फिर स अपके सामने है कि किस तरीके से मुकेश सहनी जो छोटी मचलिया है उन्हें गंगा नदी में प्रवाहित कर रहे हैं और ये प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को उनके 71 जनम दिन कर बधाई देने का मुकेश सहनी का तरीका है उतकर्ष कुमार सिंग बिहार तक पटना